जै स्री राम, जै हन्मान, स्री हनुमन ते नमा, संकट से रच्छा करो, हे महावीर हन्मान, संकट मोचन किर्पानिधान, जै हन्मान, जै जै हन्मान, निश्चे प्रेम परतीते, बिने करे सन्मान, तेहीं के कारत सकल सुभ, सिद्ध करे हन्मान, हन्मान जी, आपको भागे साल बनाए संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किरपानिधान जय हन्मान जय जय हन्मान सोंबार का दिन 28 अगस्ते आज परदोस है सरवासिध्धी योग है साबनमा सुक्लपच की द्वादसी तीथी है स्वभग योग नौबच कर 56 मिनट के बाद आरंब होगा उ सुर्ज बलवान हो जाता है तो दुनिया आप पर महरवान हो जाती है सुर्ज के प्रभाव से भाग्य के सितारे बदलने लगते हैं और सुर्ज के प्रभाव से महत्तो कांच्छा सुख देने लगता है आप धन कमाते हैं परिवार में साम्ती और सम्रिध्धी होती है आपक प्राक्रमी बनते हैं बड़ी उप्लब्धी आपको मिलती है सपलता काम्यावी का सुख भोगते हैं और भग्य साली भी होते हैं जब आपकी कुली में सुर्ज सुक्र का परभाव होगा आप बहुत भग्य साली होंगे मिहनत लगन उत्सा संघर से अपने जीवन में तरक्की और खुसी प्राप्त करेंगे बिरस्पती और चंडर्मा की जब द्रिष्टी होती है तो आपको अच्छा लाब होता है आपके कार्ज सफल होते हैं आपके कदम तरक्की के रास्ते पर आगे बढ़ते हैं रच्छा बंधन के संबंध में हम आपको कुछ बताना चाहते हैं रच्छा बंधन 30 अगस्त को है या 31 अगस्त को पंचांग के अनुसार 30 अगस्त को पूरे दीन भद्रा रहेगा रच्छा बंधन बनाने के लिए समय और सुब मुहरत आपके लिए क्या होगा इसकी जानका पारी हम आपको दे रहे हैं हिंदू पंचांग के अनुसार 30 अगस्त 2023 को सुबह 10 बजकर 58 मिनर से पूर्णीमा तिथी लगने के साथ ही भद्रा लग जाएगी जैसे पूर्णीमा तिथी आरम होगा वैसे ही भद्रा आरम हो जाएगा जो रात 9 बज़े तक यानि 9 बजकर एक मिनर तक रहेगा यानि सुबह 10 बजकर 58 मिनर पर पूर्णीमा तिथी आरम होगा 30 अगस्त को तो रात 9 बजकर एक मिनर तक भद्रा भी पूर्णीमा तिथी के साथ होगा कहा जाता है भद्रा काल में रच्छा बंधन नहीं मनाना चाहिए अच्छे मूरत भद्रा रहित काल में भाई की कलाई पर राखी बाहने से भाई के कार्ज सिद्ध होते हैं आपके भाई विजई प्राप करते हैं उनके जीवन में खुषियां आती है सुख बरता है भाई के परिवार में समृद्दी सौभगे बढ़ता है तो आपको क्या करना है भद्रा में राखी नहीं बांधनी है तो तीस अगस्त को रात नौ बच कर एक मिनट के बाद आप राखी बांधे पर भद्रा में राखी क्यों नहीं बांधी जाती भाई को पौरानिक मानेता है कि लंका के राजा रावन ने अपनी बहन से भद्रा के समय ही राखी बन्धवाई थी कहा जाता है भद्रा काल में राखी बन्धवाने के कारण ही रावन का सर्वनास हो गया था ऐसे में इस मानेता के अधार पर जब भी भद्रा लगा रहता है उस समय भद्रा काल में रच्छा बन्धन नहीं मनाया जाता कोई सुभकार्ज नहीं किया जाता क्योंकि जीवन पर संकट आ जाता है इसलिए आप भद्रा काल के बाद यानि तीस अगस्त को रात नौब बचकर एक मिनट के बाद और एक तीस अगस्ते सुभा साथ बचकर साथ मिनट तक रच्छा बन्धन का तेवार बनाएं आपकी जीवन में लाब होगा सुख होगा यानि आप रच्छा बन्धन का तेवार तीस से अगस्त को रात नौब बचकर एक मिनट के बाद बनाएं और एक तीस अगस्त को रच्छा बन्धन करें ये जानकारी आपके लिए बहुत ही जरूरी थी तो आज ये उत्रा साधा नचत्र है सुर्ज सुक्र का परभाव है व समय आपके लिए लापकारी है सफलता देने बाला है नौक्री बैपार में तरक्की उनत्ती का योग बना रहा है उर्जा सक्ति आपके जीवन में बर रही है राहू की दसा अच्छी है वहीं बुद्दे और सुर्जे जीवन की परिशानी को दूर कर रहा है सम्रिधी सक्ता और सभग्य लाभी लाभ आपको प्राप्त होने वाला है मिहन से काम करेंगे भाग्य अवस्चम केगा जिस भी कार्ज में हाथ डालेंगे वहीं सफलता पाएंगे अपने कर्म से धन कमाएंगे बैभव साली जीवन आपका होगा असुप परभाव नस्ठोंगे और सभग्य का बरदान अप्राप्त करेंगे तो आज का दिन आपके लिए लाभ लेकर आया है सुख लेकर आया है आज का दिन चार चरण में वैतीत होगा पर्थम चर्ण का स्वामी बिहस्पती है दूत्य चर्ण का स्वामी सनी तिर्थे चर्ण का स्वामी चंद्रमा है चतुर चर्ण का स्वामी सुक्र है यानि आज का दिन आपके लिए सुभ है भाग्य साली है सुभाग्य लेकर आया है लाब होगा और आपकी जीवन में तरक्य उनती की प्राप्ती होगी आज रावुकाल 7 बज कर 33 मिनट से 9 बज कर 10 मिनट रावुकाल के दोरान किसी भी सुभ काम का सिरी ग वात ना करें आपके लिए लख्की कलर पिंक होगा लख्की नंबर वन होगा सुभ मूरा सुभा 4 बच कर 40 मिनट से ब्रह्म मूरत में आरम होगा जबकि अभिजीत मूरत 11 बच कर 57 मिनट विजय मूरत 2 बच कर 31 मिनट अमरित काल रात्री का 9 बज के बाद का समय आपके लिए बेहतर होगा और सरवासिद्धी योग रात्री का समय आपके लिए विशेशतोर पर जीवन में सुख देने वाला साबित होगा तो आज ये सुर्ज सुक्र के परभाव से स्वभाग्य योग में गिरस्पत चंद्रमिक की द्रिष्टी से कर्म धन लाव भाग्य की परवलता सुख है यानि आज जे मनवांचित सफलता और आपकी जीवन की समस्याओं का समाधान होगा आप भाग्य साली बनेंगे सब भाग्य साली बनेंगे तो आप हन्मान जी का दर्सन करें हन्मान जी की पूजा करें आज परदोस भी है तो महादेप की अराधना करें आपके लिए दिन बरा सुख है भाग्य साली योग है किस्मत आपका साथ देगा और आप विजय प्राप करेंगे कारसिधी का योग है आपके लिए आज का दिन भाग्य साली है सब भाग्य साली है तो आज आप हन्मान जी का दर्सन करें हन्म जै सरी राम, जै सरी राम, जै हन्मान.